हेलो एंड welcome दोस्तों, Lakhaipurtv पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बताऊंगा हिमालया हर्बल की बहुत ही फेमस दवा cystone के फ़ायदे और इस्तेमाल के बारे में। पथरी के इलाज के लिए इसका इस्तेमाल न सिर्फ आयुर्वेदिक डॉक्टर करते हैं, बल्कि एलोपैथिक डॉक्टर लोग भी इसका इस्तेमाल करते हैं। इसके इस्तेमाल से किडनी और मूत्राशय की पथरी घुलकर निकल जाती है और दोबारा पथरी होने से रोकता है। सिस्टोन का टैबलेट और सिरप हर जगह आसानी से मिल जाता है। जड़ी बूटी और खनिज के मिश्रण से बनी यह दवा बहुत ही असरदार है। पाषाण भेद, शिलापुष्प, मंजीठ, नगरमोथा, अपामार्ग, गोजिह्वा, सहदेवी, शिलाजीत और हजरुल यहूद भस्म इत्यादि इसके मुख्य घटक हैं। सबसे पहले जानते हैं इसके डोज और इस्तेमाल के बारे में। दो से तीन टैबलेट दो से तीन बार। ये वयस्क व्यक्ति की मात्रा है। बच्चों को एक टैबलेट दो से तीन बार दे सकते हैं। छोटे बच्चों के लिए इसका सिरप इस्तेमाल करना ज़्यादा ठीक रहता है। इसका इस्तेमाल करते हुए पानी ज़्यादा पीना चाहिए। Cystone के फ़ायदे। यह एक मूत्रल औषधि है जिससे पेशाब ज़्यादा आने लगता है। इसके इस्तेमाल से पथरी घुल घुल कर निकल जाती है और नई पथरी बनने से रोकता है। पेशाब की जलन या बर्निंग सेंसेशन और इन्फेक्शन को दूर करता है। पेशाब में क्रिस्टल आने की समस्या को दूर करता है। किडनी, मूत्राशय और पेशाब के रास्ते की इन्फेक्शन को दूर करता है। एंटी इन्फ्लामेटरी गुणों की वजह से मूत्र संस्थान की सूजन और दूसरी सूजन को भी कम करता है। कुल मिलाकर देखा जाए तो यह एक बहुत ही असरदार आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो अपने गुणों के कारण प्रचलित है। तो दोस्तों, आपने आज जाना cystone के फ़ायदे और इस्तेमाल के बारे में। इसी तरह की दूसरी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नई जानकारियों की अपडेट पाने और बीमारियों को दूर करने के आयुर्वेदिक फार्मूले जानने के लिए। आज की जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें। आज की जानकारी के बारे में कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से हमसे पूछिए। आपके सवालों का राय और सुझाव का स्वागत है। आज के लिए इतना ही। आपकी स्वास्थ्य कामना के साथ इजाज़त चाहूँगा। धन्यवाद।